Good morning friends, welcome to my new episode Sachin Talekar vlog. आज का टॉपिक है फ्रेंड्स, क्या जो KLM airlines operate कर रही है वाया एम्स्टर्डम होके कैरिबियन में जाती है। जैसे कि कैरिबियन में जो कंट्री है वो है Barbados, Trinidad and Tobago, Jamaica, Saint Lucia, ठीक है, ब्रिटिश वर्जिन island. तो यहाँ पे जाने के लिए हमें KLM airlines से जाना होता है। ऐसा नहीं कि आप और कोई airlines से नहीं जा सकते, आप जा सकते हैं, हंड्रेड परसेंट आप जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वहाँ पे हमें ट्रांजिट वीज़ा लगता है। जैसे कि आप यूके होके जाओगे तो यूके का ट्रांजिट वीज़ा लगेगा। अगर यूएस होके जा रहे हो, जमैका कैरिबियन में एंटर कर रहे हो तो यूएस का ट्रांजिट वीज़ा लगेगा, ठीक है। लेकिन एम्स्टर्डम रूट अगर हम चूज़ करते हैं तो हमें ट्रांजिट वीज़ा नहीं लगता है, ठीक है। तो एक एडवांटेज होता है हमें कैरिबियन में जाने के लिए, हम कैरिबियन में जा सकते हैं। अगर आपका जो ये है इंटेंशन है घूमने जाना तो वेल एंड गुड, बिजनेस करने जाना है तो बहुत अच्छी बात है, या फिर आपको एडमिशन लेना है कॉलेज में तो भी आप जा सकते हो इस रूट से, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन दिक्कत कहाँ पे आती है, अभी इंसिडेंट हुआ दो दिन पहले, हमारे यूट्यूब फैमिली में से एक जन जा रहा था कैरेबियन में, उससे जाना था, ठीक है, barbados जाना था। तो उसने रूट लिया है mumbai से Amsterdam with KLM airlines, और फिर एम्स्टर्डम से barbados KLM airlines ही ऑपरेट करती है। एक ही flight है, सिंगल पीएनआर के ऊपर। फाइनेंशियली भी बहुत स्ट्रांग है वो, काफ़ी बिजनेस करते हैं, काफ़ी आप ऐसा मानिए कि काफ़ी रिच है, इसलिए पैसे है उनके पास, कोई दिक्कत नहीं है। उसका उनका इंटेंशन इलीगली एंटर नहीं करना है यूएस में, ठीक है। वो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से उनको जाना था कैरेबियन में, कोई बिजनेस प्लान था उनके माइंड में, तो उनको barbados में जाना था, ठीक है फ्रेंड्स। तो उनको वहाँ पे जाके बिजनेस करना था, तो ये उनका ये था माइंडसेट था। तो उन्होंने चूज़ किया, चलो वीज़ा काफ़ी दिक्कत है अप्लाई करना, ट्रांजिट वीज़ा यूके का या और यूएस का। तो उन्होंने मेरा वीडियो देखा था, तो उन्होंने मैंने उस वीडियो में एक्सप्लेन किया था कि आप KLM airlines से जा सकते हो एम्स्टर्डम से, और एम्स्टर्डम से barbados सिंगल पीएनआर पे KLM airlines flight लेके जा सकते हो, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। लेकिन मैंने और एक वीडियो भी बनाया था पहले कि उसमें बताया था क्या airport सिक्योरिटी के नाम पे वो चेक इन नहीं दे रहे जो सुपरवाइज़र है, ठीक है। तो उनकी मैं आपको स्टोरी बता देता हूँ पहले कि अभी दो दिन पहले क्या हुआ। तो वो mumbai airport पे पहुँचे, उनकी flight थी KLM airlines की, वाया एम्स्टर्डम होके barbados जा रही थी। सिंगल पीएनआर, होटल रिजर्वेशन था, सब कुछ था, क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड भी थे, और वो पर्सनैलिटी जो थी वो काफ़ी रिच थी, जो पर्सन है वो जा रहे थे वो काफ़ी रिच थे, फाइनेंशियली सिक्योर थे, कोई दिक्कत नहीं थी। तो उन्होंने ये airlines बुक की KLM airlines की, mumbai से एम्स्टर्डम, एम्स्टर्डम से barbados, सिंगल पीएनआर पे, इंक्लूडिंग उनके पास रिटर्न टिकट थी, होटल रिजर्वेशन था, डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड भी था, ठीक है, और रेस्ट ऑफ जो चाहिए था वो सब उन्होंने कैरी किया था।
तो वो airport पे गए, KLM airlines के काउंटर पे गए, KLM airlines के जो काउंटर पे गए तो airlines वाले ने जो airport सिक्योरिटी सुपरवाइज़र होता है, airport सुपरवाइज़र, उसके ऊपर मैनेजर्स होते हैं, राइट। तो सुपरवाइज़र को बुला दिया। फिर सुपरवाइज़र ने देखा, टिकट्स वगैरह देखा, तो वही वापस वही एडअप हो गया, क्या आप ये रूट से नहीं जा सकते, for a security reason you can not allow to board this flight, आप कोई और रूट से जा सकते हो। तो उन्होंने कहा कि देखो एम्स्टर्डम में आठ घंटे हम रुक सकते हैं, हमें ट्रांजिट वीज़ा लगता नहीं है, मैं barbados जा रहा हूँ, हमें वीज़ा ऑन अराइवल है इंडियंस को, कोई दिक्कत नहीं है, होटल रिजर्वेशन है मेरे पास, फंड्स है, रिटर्न टिकट्स है, सब कुछ है मेरे पास, तो आप मुझे जाने क्यों नहीं दे रहे हो। तो वो एक ही रट लगा के बैठे थे वो सुपरवाइज़र, airport सुपरवाइज़र Mumbai के, क्या फॉर ए सिक्योरिटी रीज़न बस। लेकिन इसमें दिक्कत किसको होती है, जो पैसेंजर है उनको काफ़ी बड़ी दिक्कत हो जाती है, राइट। आप समझ सकते हो क्या अगर ये तो चलो फाइनेंशियली अच्छे थे, सिक्योर थे, ठीक है, और उनका इंटेंशन भी अच्छा था, उनको जाना भी था बिजनेस और घूमने के लिए पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर सर्वे करने जा रहे हैं तो जा सकते हो, राइट। अगर वीज़ा नहीं लग रहा है, ट्रांजिट वीज़ा नहीं लग रहा है तो जा सकते हो, तो दिक्कत क्या है। तो उन्होंने टिकट्स ऐसे बुक की थी, उनको ये पूरे रूट का कोई हमें दिक्कत नहीं है, ट्रांजिट वीज़ा भी नहीं है, फाइनल डेस्टिनेशन पे वीज़ा रिक्वायर्ड नहीं है, तो उनको दिक्कत क्या है भेजने के लिए, राइट। उनको चेक इन डिनाई क्यों कर रही है airlines वाले? जो सुपरवाइज़र है उनके माइंडसेट में ऐसे रहता है क्या जो जा रहे जो पैसेंजर है, जो जो ये है, उनका इंटेंशन है कि यूएस में इलीगल एंटर करना है, लेकिन भाई सब थोड़ी यूएस में इलीगली एंटर करने जा रहे हैं। आप प्रोफाइल तो देखो, प्रोफाइल कितनी स्ट्रांग है, राइट, फाइनेंशियली गुड है, अच्छा है, सब कुछ है, आपको आपको सब डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड कर रहे हैं, तो फिर जाने क्यों नहीं दे रहे? अगर KLM airlines ये रूट पे जा रही है, वो फैसिलिटी प्रोवाइड कर रही है, तो आप जाने दीजिए ना, आप क्यों अटका रहे पैसेंजर्स को? अगर आपको कुछ डाउट लगता है, कुछ मिसिंग डॉक्यूमेंट मिसिंग है, कुछ फॉल्ट है, तो डिफरेंट बात है कि आप रोक रहे हो, लेकिन आप कुछ फॉल्ट नहीं है, सब मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स उनके पास है, राइट, तो फिर आप क्यों रोक रहे हो? इसमें पैसेंजर को कितना डिफिकल्ट होता है, कितना ये होता है, दिक्कत हो जाती है। सब फ्लाइट्स बुक करो, होटल रिजर्वेशन करो, सब कुछ करो, फुल प्लान करो, और जाना चाहते हैं तभी फिर airport पे रोक देते हैं। तो फिर airlines ही मत रखो, वो रूट पे ये airlines ही बंद कर दो भाई, ये airlines बंद कर दो KLM airlines की। और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ KLM, अगर ये वीडियो कोई देख रहा है KLM airlines या जो मैनेजर्स है Mumbai International airports के जो मैनेजर्स है, वो ध्यान रखें क्या इस, इस जो रूट पे कोई है नहीं, वीज़ा लगता नहीं है, ट्रांजिट वीज़ा रिक्वायर्ड नहीं है, सिंगल पेनर पे जा रहा है, डॉक्यूमेंट्स है, सब कुछ है, तो फिर क्यों, क्यों नहीं जाने दे रहे? अगर प्रोफाइल गुड है, उनका इंटेंशन वहाँ पे घूमने जाना ही है, राइट। काफ़ी जन है जो स्ट्रॉन्ग प्रोफाइल के साथ में जाना चाहते हैं और इस रूट पे अगर नहीं जाने दे रहे तो दिक्कत हो जाती है, राइट।
तो फिर कैसे जाएगा आदमी इस airlines से ट्रैवल कैसे करेगा? अगर कैरेबियन में जाना है उसको बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से भी जाना है, अगर बिजनेस कब कर कर पाएगा आदमी? जब वो वहाँ पे जाके सर्वे करेगा, सर्वे करने के बाद वो सेटिस्फाई होगा, बाद में वो बिजनेस कर पाएगा। डायरेक्टली थोड़ी इंडिया से उससे सपना पड़ेगा क्या या वो स्ट्रांग है, barbados अच्छा है, आप बिजनेस कर सकते हैं, राइट। तो वहाँ पे जाके सर्वे करने के बाद ही वो बिजनेस करेगा, वो पैसा लगाएगा ना, तो ऐसा है। तो अगर airlines प्रोवाइड कर रही है उस रूट पे अगर जाने दे रही है, तो आप लोग को भी देख के, कैंडिडेट देख के उनको भी देना चाहिए, जाने देना चाहिए, इतना दिक्कत नहीं होना चाहिए, ऐसा इतना दिक्कत नहीं देना चाहिए, क्योंकि उसमें पैसेंजर फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। कितना एक तो ट्रैवलिंग करके आओ, सामान लेके आओ, टिकट्स बुक करो, होटल रिजर्वेशन करो और फिर airport से वापस भेज देते हैं, ठीक है। तो ये दिक्कत बहुत हो रही है। उससे बेटर मेरा सजेशन है क्या ये airlines पे अगर ये दिक्कत ऐसे चालू रहती है, ऐसे ही रहेगा, तो भाई ये एक तो फर्स्ट स्टेप ये रूट ही बंद कर दीजिए एम्स्टर्डम का, mumbai से एम्स्टर्डम जा रही है, कैरेबियन कैरेबियन में एंटर कर रही है, तो ये रूट बंद कर दीजिए। या फिर जो मैं पैसेंजर जो ट्रैवलिंग कर रहे हैं इस रूट पे, बेटर है आप सेफ साइड पकड़ के चले, लंदन यूके का ट्रांजिट वीज़ा लगाए, ब्रिटिश एयरवेज की flight लिए और ब्रिटिश एयरवेज से ट्रैवलिंग कराए, या फिर यूएस का ट्रांजिट वीज़ा लगा के यूएस का यूएस से आप जाइए कैरेबियन में एंटर करें। लेकिन वही हो जाता है कि ये जो वीज़ा है वो इजीली लगता नहीं है, इसलिए हम ये प्रीफर करते हैं ये रूट को, और इस रूट पे ये airport से जाने देते नहीं है। तो मेरा यही होगा कि आप हायर को हायर अथॉरिटी को आप रिपोर्ट करें इस चीज़ के बारे में, या फिर अगर आपको airport पे डिनाई होती है, आपको सुपरवाइज़र कहता है कि आप नहीं जा सकते, आपके पास सभी डॉक्यूमेंट्स है, आपकी प्रोफाइल स्ट्रॉन्ग है, आप नहीं जा सकते, तो एक बार आप airport मैनेजर होते हैं उनके भी ऊपर जो अथॉरिटी अथॉरिटी रहती है उनसे बात करें, उनसे कंसल्ट करें, ठीक है। हो सके आई होप क्या वो आपकी बात समझे, आपकी प्रोफाइल को देखे और आपको अथॉरिटी दे, आपको चेक इन हो जाए, आपका बोर्डिंग हो जाए, कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए और जाने दीजिए। अगर जो लीगल है, जो सच्चे है, जो जाना चाहते हैं बिजनेस या टूरिज़्म के लिए, तो प्लीज़ जाने दीजिए, ये मेरी रिक्वेस्ट होगी, ठीक है। क्योंकि काफ़ी पैसेंजर्स का जो मुझे मैसेज आ रहा है और जो जेन्यून है, काफ़ी उसमें से जेन्यून पैसेंजर्स भी है जिनको कैरिबियन में जाना है फॉर अ बिजनेस पर्पस, घूमने के लिए जा रहा है फॉर अ टूरिस्ट पर्पस, ठीक है, तो उनको जाने दीजिए, राइट। अगर वो सही है तो जाने दीजिए, अगर वो गलत है, आपको प्रोफाइल देख के ही, अभी तो नॉर्मल इंसान को ही पता चलता है प्रोफाइल देख के क्या इसका इंटेंशन क्या है। तो एज ए इमिग्रेशन, अगर airport इमिग्रेशन है तो उनको तो ऑब्वियसली वो प्रोफाइल देख के पता चल जाएगा कि इनका इंटेंशन क्या है। अगर प्रोफाइल स्ट्रॉन्ग है तो प्लीज़ जाने दीजिए उनको, राइट। तो यही है, और काफ़ी दिक्कत हो जाती है इसमें, और कोई नहीं इसमें। अगर पहले ही क्लियर, अगर ये रूट ही बंद कर देते ठीक है, तो कोई जाएगा ही नहीं इसमें, इस रूट रूट पे अगर flight ही नहीं है तो सब लोग ऑब्वियसली उनके पास सेकंड ऑप्शन यही बनता है कि यूके से या यूएस से जाए। अगर रूट है, airlines भी है, KLM airlines सर्विस दे रही है, तो आपको फिर दिक्कत नहीं होनी चाहिए, जाने देना चाहिए आपको। सब सिर्फ आप चेक कर लीजिए प्रोफाइल क्या है क्या नहीं है, राइट। क्योंकि इसमें बहुत दिक्कत हो जाती है, टिकट्स बुक करो, टिकट्स बुक करने के बाद वो कैंसिल होती है, चलो वो पैसे आ जाते हैं, लेकिन वो पैसे कब आते हैं, डेढ़ महीना, थर्टी थर्टी फोर्टी डेज़ के बाद वो पैसे आएंगे। और वो टिकट की जो अमाउंट आप सुनोगे तो वन लाख एटी थाउजेंड के ऊपर है, one lakh eighty eight two lakh के ऊपर जो टिकट की फेयर है वो दो लाख के ऊपर, एक लाख अस्सी हज़ार की जो टिकट रिटर्न बनती है वो इतनी बड़ी ये है, एक्सपेंसिव टिकट्स है, ठीक है। उसके बाद वो वापस घर पे आना airport से, वो पूरा मूड ख़राब हो जाता है, ठीक है। अगर आपका इंटेंशन अच्छा है तो अगर जाने मिलता है तो अच्छा है, या फिर वो airlines से वो रूट ही बंद कर दीजिए। KLM airlines ने इस रूट को बंद कर देना चाहिए, तो किसी पैसेंजर के पास ऑप्शन नहीं होता है इस रूट से जाने के लिए, तो वो उसके पास, उनके पास फिर एक ही ऑप्शन होता है यूके का और यूएस का। तो वो वो बेटर है क्या, चलो एक क्लोज है, दो ही है रूट, इसी पे अप्लाई करो, अगर मिलता है तो जा सकते हैं या फिर नहीं जा सकते। लेकिन ये रूट ओपन करके रखा है KLM airlines का एम्स्टर्डम वाया एम्स्टर्डम होके, तो फिर ये सभी पैसेंजर मोस्टली अभी तो थोड़े जा रहे हैं, अभी तो फ्यूज़ के साथ में हो रहा है, आगे जाके तो काफ़ी जन की बोर्डिंग डिनाई होगी, तो इनका आधा काम तो बोर्डिंग डिनाई में ही जाएगा, आई फील, मुझे तो ऐसा लग रहा है, राइट। तो यार KLM airlines ने रूट रूट को जो flight है रखी है वो बंद कर देनी चाहिए, ठीक है। तो पैसेंजर के पास ऑप्शन यही होगा कि यूके से या फिर यूएस होके जाए, या फिर अगर रूट इसी इसी जो रूट पे अगर KLM airlines दे रही है तो फिर यहाँ पे से चेक इन में कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, सेफली चेक इन हो जानी चाहिए। जैसे कि फिजी के लिए जाते हैं तो फिजी में कोई दिक्कत नहीं है, सेशल्स जाते हैं, फिजी में जाते हैं, पैसिफिक में कोई भी कंट्रीज़ में हम जाते हैं तो कोई दिक्कत होती नहीं, राइट, वो सेफ होता है। तो वैसे आप इसी इसी रूट पे भी थोड़ा ये करें, पोलाइट रखें, ये मेरी रिक्वेस्ट होगी, ठीक है। तो यही है अभी के लिए, इतना ही है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट एपिसोड में Sachin Talekar vlog. Have good one, bye, take care, bye.